हाय फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत टेम्पटिंग मकई पनीर की सब्ज़ी बनाएंगे। Makai paneer dum sabji with smoky flavour इसका नाम है। इसे हम smoky flavor देंगे और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये। तो इसके लिए पहले एक पैन में, डीप पैन में तीन टीस्पून के जितना oil डाल दें और इस oil को आप गर्म होने दें। अच्छा ये गर्म हो जाए तब इसके अंदर हम जीरा डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने थ्री टीस्पून के जितना oil डाल दिया है और इसे मैं थोड़ा गर्म होने दूँगी। तो ये जब गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हमें हाफ टी स्पून के जितना जीरा डाल देना है। साबुत जीरा डालें यहाँ पे और जीरे को अच्छे से आप तड़कने दें। फ्रेंड्स, ये सब्जी बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत फटाफट बन जाती है। बेसिक ingredients है, सारे ingredients हमें घर में ही मिल जाएंगे। आप इस सब्जी को नान, पूरी, पराठा, चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। अब जीरा तड़क गया है तो यहाँ पे मैंने दो तीन लौंग डाली है, दो तीन तेज पत्ता डाला है और थोड़ी सी सौंफ डाली है और इसे मैं फिर से थोड़ा सा हिला दूँगी। अब यहाँ पे मैंने दो तीन इलायची और एक star anise डाल दिया है, जिसे चक्र फूल भी बोलते हैं, और एक स्टिक दालचीनी की डाली है। इन सबको हम थोड़ा सा अच्छे से भूनेंगे और फिर सूखी लाल कश्मीरी मिर्च डाल देंगे। यहाँ मैंने सात से आठ मिर्च की यूज़ की है। थोड़ा अदरक डालेंगे। अदरक को आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, पर यहाँ हमें ग्राइंड करना है तो हम साबुती डाल देंगे। यहाँ पे आठ से नौ कलियाँ लहसुन की डाल दी है मैंने और दो हरी मिर्च डाल दी है। फ्रेंड्स, ये सब्जी है वो मैंने स्पाइसी बनाई है, आप चाहें तो इसमें मिर्ची थोड़ी कम ऐड कर सकते हैं। तीन से चार मैंने यहाँ पे प्याज डाल दिए हैं, रफली चॉप करके ही हमें प्याज डालने हैं। और तीन से चार यहाँ पे टमाटो डाले हैं, ये भी हमें रफली चॉप करने हैं। ये सब हमें अच्छे से गलने तक इसे पकाना है। अब यहाँ से आठ से दस काजू डाल दिए हैं मैंने। तो यहाँ पे अगर आपके पास काजू के टुकड़े हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। अब यहाँ पे टमाटर गलने के लिए हमें थोड़ा नमक डाल देना है और इसे अच्छे से हिलाना है और बीच-बीच में इसे हिलाते रहना है ताकि ये जल्दी से गल जाए और अच्छे से कुक हो जाए। तो जब ये गल जाएंगे तो हमें इसकी ग्रेवी ग्राइंड करनी है। तो इसे एक बार ढक्कन लगाकर मैं पकाऊंगी पाँच से सात मिनट के लिए और फिर पाँच से सात मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर चेक करेंगे कि ये गले हैं या नहीं। गल जाए तो इसे हमें पूरी तरीके से ठंडा करना है एक प्लेट में डाल के और फिर इसकी ग्रेवी ग्राइंड करनी है।
अब ग्रेवी का मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक एक पैन के अंदर हम तेल और घी डाल देंगे और थोड़ा जीरा डालेंगे, थोड़ा फाइनली चॉप प्याज डाल देंगे। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और इसी को हम थोड़ा सा हिलाएंगे और हल्का सा कुक हो जाए तब हम एक आलू फाइनली चॉप किया हुआ डाल देंगे। आलू को एकदम फाइनली चॉप करना है। और अब इसके अंदर दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल देंगे। फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। अब यहाँ पे थोड़े से मैंने अदरक के jullians डाल दिए हैं, यानी कि अदरक को लंबा लंबा कट करके डाल दिया है। अब यहाँ पे दो टीस्पून के जितनी यहाँ मैं लाल मिर्च डाल दूँगी और एक टीस्पून के जितना धनिया पाउडर और आधा टीस्पून के जितना हल्दी पाउडर डाल देंगे। ये थोड़ा सा गल जाएगा, फिर इसके अंदर हम पानी डालेंगे और इसे थोड़ा सा और गलने तक पकाएंगे। तो इसे आपको हिलाते रहना है। जब ये घी छोड़ने लगे तब इसके अंदर जो हमने ग्रेवी ग्राइंड की थी उस ग्रेवी को डाल देना है और अच्छे से इसे मिक्स करना है। और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डालना है। और यहाँ पे मैंने डेढ़ कप के जितने कॉर्न लिए हैं। कॉर्न आप ज़्यादा या कम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। यहाँ मैंने कॉर्न को बॉईल नहीं किया था और ऐसे ही डाले हैं क्योंकि वो ग्रेवी में कुक हो जाएंगे। अब यहाँ पे हमें पाँच से सात मिनट तक इस ग्रेवी को कुक करना है और इसके अंदर थोड़ी हमें कसूरी मेथी डाल देनी है। कसूरी मेथी को हाथों से मसल कर डालें तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब यहाँ पे थोड़ी सी शिमला मिर्च और टमाटर के jullians डाल दिए हैं मैंने, तो इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और एक क्रंचीनेस आता है सब्ज़ी के अंदर। अब ये पाँच से सात मिनट के बाद मैं दूसरे बर्नर पे रख दूंगी और हम यहाँ पे चारकोल गरम रखेंगे गरम होने के लिए। और जब चारकोल एकदम गरम हो जाएगा तो यहाँ मैंने लेटस लीव रखी है, या आप पत्ता गोभी का पत्ता भी रख सकते हैं और उसके ऊपर चारकोल रख के घी डाल सकते हैं और उसे कवर कर दें ताकि इसके अंदर एक smoky flavor आ जाए। अब पाँच मिनट के बाद आपको इस चारकोल को हटा देना है और जो लेटस का लीफ है वो भी हटा देना है। और अब यहाँ पे हम क्रम्बल किया हुआ पनीर डाल देंगे। पनीर मैंने यहाँ एक सौ पचास ग्राम लिया था, तो पनीर को भी आप पचास ग्राम ज़्यादा कम कर सकते हैं। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पनीर ज़्यादा कम डालें। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। पनीर डालने से एक क्रीमी टेक्सचर आ जाता है इस सब्ज़ी के अंदर। तो अब इसे हम सर्व करेंगे सर्विंग बोल के अंदर और फिर से इसे हम थोड़ा सा smoky flavor और देंगे क्योंकि हमने पनीर डाला था। आप चाहें तो smoky flavor एक बार भी दे सकते हैं, पर दो बार देने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब यहाँ पे मैं एक छोटा सा बोल रख दूंगी और इसके अंदर फिर से हम चारकोल रखेंगे और थोड़ा सा घी डालेंगे। smoky flavor के लिए हमेशा घी यूज़ करें। इसे ढक्कन लगाएंगे और पाँच मिनट रहने देंगे और फिर सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब बटन के पास ही जो बेल आइकन का बटन है उसे क्लिक करें ताकि मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन सबको तुरंत ही मिले। मिलती हूँ कुछ हेल्दी न्यू रेसिपीज़ के साथ। Thank you, take care, bye bye.